अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आज की वीडियो का टॉपिक है remove vertex from polyline और remove vertex from curve. आपके पास स्ट्रेट Polyline भी हो सकती है, ठीक है, और इसके अलावा आपके पास कोई कर्व सेगमेंट हो सकता है। तो इसमें आप कैसे vertex कम कर सकते हैं, एक्सेसिव vertex जो किसी वजह से ज्योमेट्री क्रिएट हो जाती है ड्राइंग में। यहाँ पे मेरे पास कुछ सेगमेंट है, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे अननेसेसरी जो है बहुत ज़्यादा vertex हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर देखें तो ये Polyline जो है, ठीक है, ये एक टेंजेंट है, ओके, यहाँ भी और यहाँ भी। तो किसी भी टाइप की Polyline हो सकती है आपके पास, या कर्व हो सकती है, कर्व सेगमेंट हो सकता है, आर्क। तो इसमें अगर आपके पास एक्सेसिव vertex है तो वो आप कैसे remove कर सकते हैं, इस वीडियो में हम यही देखेंगे। हम सबसे पहले जो है वो आर्क से स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे मेरे पास ये आर्क है, ठीक है, तो इस आर्क के जो है इसकी शेप को चेंज किए बगैर ये vertex हमें remove करने हैं। तो इसके लिए मैं Civil 3D का यूज़ करूँगा। यहाँ पे मॉडिफाई टैब है, मॉडिफाई टैब में यहाँ पे ये जो है कुछ मॉडिफिकेशन के लिए टूल्स हैं जो कि जनरली feature लाइन के लिए यूज़ होते हैं। हम इसको Polyline पे यूज़ करेंगे और देखेंगे कि इसका क्या रिजल्ट है। तो यहाँ पे ये vertex मुझे remove करने हैं। यहाँ पे ये एक ऑप्शन है फिट कर्व, ठीक है, तो मैं इसको क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैं ला के इसको जस्ट क्लिक करता हूँ और इसको मैं राइट क्लिक करता हूँ। यहाँ पे अगर अभी हम देखें तो हमारे ये जो vertex हैं वो जो एक्सेसिव vertex है वो remove हो चुके हैं, ठीक है। यहाँ पे अभी हमारे पास हैं, तो अभी हम इसको भी remove करके देखते हैं और यहाँ पे ला के मैं इसको जस्ट क्लिक करता हूँ। अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं, यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा unnecessary vertex हैं हमारे पास, ओके। जिस जिस सेगमेंट के आपके remove कर रहे हैं वहाँ वहाँ आप इसको क्लिक करते जाएं, ठीक है, और ये आपका जो है Polyline जो है वो स्मूथ होता जाएगा। यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे भी बहुत ज़्यादा vertex हैं हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे भी मैं इसको क्लिक करता हूँ और यहाँ पे भी करता हूँ, ठीक है, राइट क्लिक इंटर। यहाँ पे हम इसको देख लेते हैं और यहाँ पे लाके मैं इसको क्लिक कर देता हूँ। अभी अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास जो भी एक्सेसिव vertex थे वो remove हो गए हैं, ठीक है। यहाँ पे ये भी remove हो गया है और यहाँ पे ये भी remove हो गया है।
ओके, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। ओके, तो ये ऑलमोस्ट हमारी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हो गया है। अभी हमने देखना है कि इसकी शेप चेंज हुई है या नहीं हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे मेरे पास ये ज्योमेट्री जो है एज it is पड़ी हुई है, तो मैं इस ज्योमेट्री को जो है इस ज्योमेट्री पे ला के पेस्ट करता हूँ और हम देखते हैं कि इसमें कितना फ़र्क आया है। मैं इसको कॉपी करता हूँ, यहाँ पे इस फाइल में ला के मैं इसको पेस्ट करता हूँ। ज्योमेट्री हमारी पेस्ट हो गई है। अभी हम इसको चेक करते हैं कि ये इसमें कितना फ़र्क है। अगर आप देखें तो इन दोनों लाइन का यहाँ पे कुछ डिफरेंस आ रहा है। मैं इसको रीजन करता हूँ, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे ये बिल्कुल जो है ये हंड्रेड परसेंट इस पर फिट बैठ रहा है। ठीक है, आपके पास भी ऐसे हो सकता है कि वो ओरिजिनल पोजीशन पे शो ना हो, आपने आर ही प्रेस करना है और स्पेस प्रेस करना है, तो ये आपकी ज्योमेट्री जो है ये एकदम इस पे जो है वो फिट हो जाएगी। अभी नेक्स्ट जो है यहाँ पे ये मेरे पास कुछ vertex हैं इन लाइंस में। यहाँ पे ये जो weed की ऑप्शन है आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, और इसके लिए इसके पास इसको remove करने के लिए मेरे पास एक lisp भी है जो कि स्ट्रेट पोर्शन में काफ़ी यूज़फुल है। मैं यहाँ पे लाके इसको लोड करता हूँ, लोड वंस, ओके। इसकी कमांड है पी एल डी, ओके, ये मैं पी एल डी इंटर करता हूँ। यहाँ पे मेरे पास पूछा जा रहा है maximum distance between collinear vertex to the straighten, कि हमने इसको कितने पे स्ट्रेट करना है, तो मैं इसको 50 करता हूँ। ओके, 50 का सेगमेंट मैं देता हूँ इसको, और मैं बाय डिफ़ॉल्ट जो एंगल आ रहा है मैं इसी को लेता हूँ। और यहाँ पे पूछा जा रहा है रिटेन आर स्ट्रेटन आर्क सेगमेंट, कि आपके पास अगर आर्क है तो आपने उसके जो सेगमेंट है उनको एज it is रखना है या कि आपने उसको स्ट्रेट करना है। तो मैं इसको कहता हूँ कि मुझे मेरे पास ये टेंजेंट है तो मैं इसको बोलता हूँ इसको स्ट्रेट ही करे इसको, ओके। और यहाँ पे मैं सेलेक्ट ऑब्जेक्ट करता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, सॉरी P L D, okay fifty, okay, इसको मैं 15 डिग्री करता हूँ, ओके, और इसको मैं स्ट्रेट करता हूँ, ओके, सिलेक्ट ऑब्जेक्ट, यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट ऑब्जेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसके जो भी vertex है वो शेप चेंज हुए बगैर इसमें जो है वो निकल गए हैं। ओके, यहाँ पे भी हम देख सकते हैं सेम मैं कमांड दोबारा यूज करता हूँ पी एल डी, ओके, इस दफ़ा मैं इसको 100 डिस्टेंस दे देता हूँ क्योंकि ये हमारी स्ट्रेट लाइन है तो एक ही एंगल पे है, तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। मैं इसको as it is default accept करता हूँ और इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसके भी vertex जो है वो remove हो गए हैं जितना हमने इसको लेंथ दी थी। यहाँ पे एक और लाइन है हमारे पास, इस पे भी हम देख लेते हैं कि इसमें हमने PLD कमांड यूज़ करनी है और इसको इस दफ़ा मैं 50 दे देता हूँ डिस्टेंस और सेम एंगल यूज़ करता हूँ S, और यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करके राइट क्लिक करता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि इसमें हमारे पास जो है वो 50-50 मीटर पे सिर्फ vertex रह गए हैं, बाकी एक्सेसिव vertex जो थे वो delete हो गए। तो उम्मीद है ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा कि आप स्मूथ कर्व कैसे बना सकते हैं, स्मूथ Polyline पे कैसे vertex remove कर सकते हैं। ओके, और या अगर आपके पास स्ट्रेट लाइन है तो आप उस पर कैसे vertex remove कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।